Hi everyone, welcome back to my channel, thanks for watching. ये एक 40 इयर्स मेल पर्सन का हैंड है। इस हैंड की analysis करूंगी इस वीडियो में आज। अगर आपको करेक्ट Palmistry सीखनी है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, और अगर आपको भी अपना हाथ मुझसे analyse करवाना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे मैंने अपना ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप मुझे mail कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद ही मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगी और वहाँ आप मुझे अपने हैंड की पिक्स वगैरह भेज सकते हो, क्वेश्चंस वगैरह पूछ सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या पूछा है। इनका एक्चुअली इनकी शादी हो चुकी है और ये चार पाँच साल से अपनी वाइफ से सेपरेट रह रहे हैं, तो ये डाइवोर्स लेना चाहते हैं, तो इन्होंने सेपरेशन पूछी है, वेल्थ के लिए पूछा है, career, settlement abroad and longevity पूछी है। तो ये सब इन्होंने पूछा है। तो स्टार्ट करते हैं इनका हैंड के analysis. इनका हैंड है स्क्वायरिश और हल्का सा रेक्टेंगल है। स्क्वायरिश हैंड वाले जो होते हैं वो जब फिज़िकल मेहनत करते हैं, मतलब भाग दौड़ करते हैं, जैसे एक जगह से दूसरी जगह जाना जिसमें आप फिज़िकली एग्जर्ट करते हो, ऐसे काम में उनको सक्सेस मिलती है लाइफ में। और जहाँ पे इनको प्लानिंग करने की ज़रूरत पड़े या एक जगह बैठ के काम करने की ज़रूरत पड़े, वो भी ये कर सकते हैं अच्छे से। तो इनका ये ऐसा वाला हाथ है। और देखेंगे कि जो थंब है वो भी अच्छा लेंथ लिए हुए है। ऐसे लोगों के अंडर काफ़ी लोग काम करते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं उनकी लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहती है और वो हैंडल कर पाते हैं चार पांच लोगों को अपने अंडर। चार पांच से ज़्यादा भी हो तो भी वे कर सकते हैं। और देख रहे हैं कि इनका जो थंब है वो थोड़ा पतला है, तो मतलब वीक नहीं है ये, पर ऐसे थंब वाले जो लोग होते हैं वो आ, उनकी आ, वो डोमिनेटिंग इतने ज़्यादा नहीं होते हैं। मतलब वो अपने जो कलीग्स हैं उनके साथ बहुत प्यार से वो पेश आते हैं। जैसे अपने उनके घर पे अगर कोई हेल्पर है, कोई जैसे आता है उनकी हेल्प करने से काम वगैरह करने, तो उनके साथ भी वो बड़े ढंग से बात करते हैं। मतलब डोमिनेटिंग नहीं होते हैं, ना ही वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट किस्म के इंसान होते हैं। तो उन सबके साथ प्यार से बात करके काम निकलवाना उनको अच्छा लगता है, ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस करना अच्छा नहीं लगता। तो ये भी कुछ इस तरह के ही इंसान हैं। और थंब के बीच में जो यफ साइन होता है वो इनके हाथ पे बहुत ही अच्छा है। एक्चुअली इनके थंब में आई फॉर्मेशन बनती है, जो कि आईब्रोज ऊपर रहता है और आई की यहाँ पे आई बनती है। तो ऐसे ये सबसे ज़्यादा अच्छा साइन माना जाता है। ये लकीएस्ट जो साइंस होते हैं हाथ पे उनमें से एक है ये। ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत मेहनत करते हैं अपनी लाइफ में, खुद की मेहनत से ही वो पैसा कमाते हैं और उनका आने वाला टाइम जो होता है उसमें वो काफ़ी ज़्यादा वेल्थ एक्वायर करते हैं अपनी मेहनत से। तो इन्होंने अपने करियर के लिए पूछा था, तो ये एक अच्छा साइन हमें दिखा है इनके हाथ पे, जिससे कि पता चलता है कि इनका करियर अच्छा रहेगा। वेल्थ के लिए भी पूछा था, तो इस साइन से पता चलता है कि हाँ, आप अच्छी वेल्थ एक्वायर करोगे अपने मेहनत से। और फिंगर्स जो हैं वो छोटी हैं। ऐसी फिंगर वाले जो लोग होते हैं वो क्विक डिसीजंस लेना पसंद करते हैं। सन फिंगर लंबी है, इससे पता चलता है कि आप फाइनेंस के मामले में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हो रिस्की इन्वेस्टमेंट में। तो ये चीज़ थोड़ी सी आप आपके हाथ में नेगेटिव आ गई, क्योंकि ऐसे में क्या होगा कि आप काफ़ी टाइम ऐसा हो जाएगा कि आप क्विक डिसीजंस ले लोगे बिना सोचे समझे, क्योंकि कहीं पे किसी किसी जगह पे हमें सोचने की भी ज़रूरत रहती है बहुत ज़्यादा तो वो आप नहीं कर पाते हो क्योंकि आपका नेचर नहीं है। तो आप ले लेते हो फटाफट से डिसीजंस तो उसमें आपको नुकसान भी हो जाता है। काफ़ी पैसे जो है वो बर्बाद होने का डर रहता है ऐसे हाथ में। तो ये चीज़ है और उसके बाद आपकी ये जो लिटिल फिंगर है थोड़ी सी पीछे की तरफ़ जा रही है, ये भी लीडरशिप क्वालिटी को ही दिखाती है तो आप में लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है। जुपिटर की फिंगर हल्की क्रूक है आपकी तो ये भी लीडरशिप को बढ़ा देती है। पर आपका जुपिटर माउंट और जुपिटर फिंगर इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, जो कि उसको थोड़ा कम भी कर देती है। तो आप के लिए मेरी ये सजेशन रहेगी कि आप बाहर ज़्यादा खाना मत खाइए, घर का ही ज़्यादा खाना खाइए, क्योंकि जिनका जुपिटर थोड़ा डाउन रहता है, वैसे आपके जुपिटर पे स्क्वायर साइन है, मैंने देखा है तो वो प्रोटेक्ट कर लेगा, ऐसी सिचुएशन नहीं आने देगा कि ज़्यादा वर्स कंडीशन हो जाए, पर जिनका जुपिटर थोड़ा डाउन रहता है, उनके साथ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम ऐसी हो जाती है कि उनको क्या होता है कि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, खास करके जो अनहेल्दी खाना होता है, जैसे ये जंक फ़ूड वगैरह होता है, या बाहर का स्ट्रीट फ़ूड ज़्यादा खाएँ तो वो उनको प्रॉब्लम करता है। और जुपिटर का, जुपिटर के बारे में हम बाद में बात करेंगे जब माउंट पे आएँगे, अभी मैंने इतना बता दिया आपको। और आपकी जो फिंगर है जुपिटर, वो भी थोड़ी सी झुकी हुई है और हल्की सी मुझे सैटर्न भी झुकी हुई लग रही है और सन सीधी खड़ी है। तो ये दिखाती है कि आपको ज़्यादा फेम और रिस्पेक्ट की ज़्यादा आपको चाहत है कि आप जहाँ पे भी जाएँ आपको रिस्पेक्ट मिले। फेम का भी आपको है कि हाँ वो भी मिले तो ये चीज़ की आपको ज़्यादा चाहत रहेगी। रिस्पेक्ट होनी चाहिए, रिकॉग्निशन मिलनी चाहिए मेरे काम को, वो चीज़ें की आपको ज़्यादा इच्छा रहेगी। बाकी आपकी सन लंबी है, मैंने बता दिया सन फिंगर लंबी है, तो आप रिस्की इन्वेस्टमेंट करने में ज़्यादा आपको, आप अट्रैक्ट हो जाओगे उस तरफ ना, तो मन करेगा कि हाँ मैं करूँ, जैसे शेयर मार्केट वगैरह ये वो ऐसी चीज़ों में जाना, या फिर नौकरी छोड़ के बिजनेस में आने का मन करेगा आपका, इस तरह की चीज़ें रहेंगी, क्योंकि वो भी एक किस्म से रिस्क ही होता है। आप अच्छी भली नौकरी कर रहे हो और एकदम से बिजनेस पे शिफ्ट कर जाते हो, पैसा लगा देते हो, तो वो भी एक किस्म से रिस्क ही रहता है, तो आपका भी वैसा कुछ मन करता होगा ज़रूर। तो छोटी फिंगर जो है आपकी लिटिल फिंगर ठीक है, लंबी लेंथ लिए हुए है अच्छी खासी, तो आप बहुत ज़्यादा आपका जो नेचर है आप फ्रैंक नेचर के हो, मतलब आप सबसे अच्छे से बात कर लेते हो, नए लोग जो होते हैं उनसे बात करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है कि कहीं पे भी पब्लिक स्पीकिंग हो या फिर आपने स्टेज पे चढ़ के कोई भी भाषण वगैरह देना है, जैसे माइक पे बोलना है, तो आप ईजिली कर लेते हो सारी चीज़ें। तो ये चीज़ आप में क्वालिटी है और इससे ये लेंथ से पता चल रहा है कि आपका मर्करी भी बहुत ही अच्छा है। तो माउंट्स देखने के लिए हम दूसरी पिक में जाएंगे। मर्करी माउंट आपका ठीक ठीक है, ज़्यादा उभरा हुआ नहीं, क्योंकि यहाँ से ऐसे करके थोड़ा सा हो तो वो उभरा हुआ माना जाता है, पर आपका यहाँ से स्ट्रेट आ रहा है, मे बी आपने फिंगर थोड़ी सी पीछे की तरफ की है, उस वजह से भी ऐसे मतलब सीधा हो जाता है। तो लेकिन यहाँ से जैसे मैं देख पा रही हूँ अच्छा है, मर्करी माउंट आपका काफ़ी जगह लिए हुए है। तो इस पर मैं जो पहली चीज़ जो मैंने देखी वो ये छोटा सा क्रॉस साइन, तो मर्करी पे क्रॉस अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे लोग जो होते हैं उनको पार्टनरशिप में बिजनेस कभी नहीं करना चाहिए और दूसरों पे भरोसा वगैरह जैसे पैसों के मामले में वो तो कभी भी नहीं करना चाहिए। हमेशा पैसा डूबेगा अगर आप करोगे तो। और साथ में आपका मतलब जो ये मतलब वही मैंने बता दिया बिजनेस वगैरह में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। मर्करी पे आपकी और एक खड़ी लाइन जो मुझे चाहिए वो मैं देख रही हूँ, वो मुझे यहाँ पे नहीं दिख रही है। हम दूसरी इमेज में जाते हैं, एक मिनट। तो आपने इमेजेस भेजी हैं काफ़ी सारी, तो मैंने आपको बोला था भेजने के लिए क्योंकि कुछ इमेजेस में दिख नहीं रहा था। तो यहाँ पे मुझे, यहाँ पे एक लाइन दिख तो रही है, एक मिनट, ऐसे करके एक लाइन आ रही है जो यहाँ से स्टार्ट होके ऐसे जा रही है। तो ये लाइन मैं खड़ी लाइन नहीं मानूँगी, ये लाइन कुछ और है। तो खड़ी लाइन होना ज़रूरी होता है मरकरी पे बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये लिक्विड मनी दिखाता है और लिक्विड मनी होनी चाहिए आपके हाथ में, क्योंकि कोई भी चीज़ करनी है तो उसके लिए आपके पास लिक्विड मनी का होना बहुत ज़रूरी रहता है। तो यहाँ पे मुझे कोई लाइन नहीं दिख रही है। ये जो लाइन है ये एक क्रॉस साइन छोटा सा बना रही है। वैसे इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, बहुत छोटा क्रॉस है, तो ज़्यादा प्रोमिनेंट होता तो ज़्यादा वो अपना असर दिखाता, बट ये छोटा सा है, लेकिन हाँ दिख रहा है इमेज में, तो इस वजह से मैं आपको वार्न कर रही हूँ कि कभी भी आप ऐसा कुछ मत कीजिएगा। तो मकरी पे खड़ी लाइन मुझे यहाँ पे कोई ख़ास दिख नहीं रही है, तो वो चीज़ मिसिंग है आपके मकरी पे। तो यहाँ पे शायद एक हल्का सा ऐसा इंप्रेशन सा दिख रहा है, तो खड़ी लाइनें अगर होती तो वो ज़्यादा बेटर रहता, मे भी आ, हो सकता है आने वाले टाइम पे आ जाए। तो बाकी मकरी पे मुझे कोई भी खास साइन नहीं दिख रहा है आपकी। तो हम चलते हैं सन माउंट पे। तो सन माउंट यहाँ से इससे आपका ठीक लग रहा है, एक मिनट में दूसरी इमेज में जाती हूँ। तो ये सन माउंट है आपका, यहाँ से आपकी सन लाइन शुरू हुई है, यहाँ तक जा रही है, फिर एक लाइन ये है, एक ऐसे जा रही है और यहाँ पे हल्का सा काइट साइन जैसा कुछ बना रही है। एक में देखा था इमेज में, यहाँ पे जो काइट साइन होता है सन के इधर बनता है, जो मकरी और सन के बीच में, वो भी हल्का सा बन रहा है, पर शायद यहाँ पे आपका जो स्किन है ये इकट्ठी होगी, बाइक वगैरह चला के हो जाती है। तो ये साइन मुझे लगता है कंप्लीट हो रहा होगा। अगर ये साइन कंप्लीट है, आपने फॉरेन अब्रॉड के लिए भी सेटलमेंट के लिए पूछा, तो ये साइन ज़रूरी होता है। ये एक्चुअली क्या देता है, फेम देता है आपको। जो इंटरनेशनल फेम होता है, बाहर जो आप जाते हैं आपको वहाँ फेम मिलता है, आप नौकरी करते हैं, कुछ भी करते हैं, जो भी बिजनेस वगैरह जो भी आप करते हैं, तो वहाँ पे आपका फेम होना ज़रूरी है, तभी आपका वहाँ पे काम चलेगा। तो ये साइन बहुत इंपॉर्टेंट होता है उस चीज़ के लिए जो कि यहाँ पे आपके है। और उसके बाद यहाँ पे भी आपके काइट साइन जैसा बन रहा है, तो ये जो काइट साइन है ये आपको पैसे वैसे दिलवाएगा। और यहाँ पे काइट साइन बनना कि यही चीज़ दिखाता है कि हाँ बाहर आप जब भी जाओगे तो वहाँ पे आपको फेम भी मिलेगा और ये काइट साइन जो है वो आपको पैसे वैसे में भी हेल्प करेगा। सन लाइन आपकी अच्छी है, यहाँ से शुरू हो रही है, मार्स में जा रही है, तो मार्स में जाती हुई सन लाइन आपको रॉयल्टी इनकम तब दिखाती है कि रॉयल्टी इनकम आप अर्न करोगे अपने आने वाले टाइम पे। जैसे आपने प्रॉपर्टीज़ वगैरह खरीद ली और कोई घर खरीद लिया या कोई शॉप्स वगैरह खरीद ली, उसको किराए पे चढ़ा दिया, उसका किराया आ रहा है, ऐसी वाली इनकम आप करोगे। और भी बहुत सारी आजकल जैसे यूट्यूब, मतलब ये तो वैसे आपके उसका नहीं है, लेकिन मैं एग्जांपल देके समझा रही हूँ कि कौन सी रॉयल्टी इनकम, जैसे आपने कोई एक काम कर दिया और फिर उसके ऊपर आपको पैसा आया जा रहा है, जैसे यूट्यूब पे वीडियो डाल दी और उसके ऊपर मोनेटाइजेशन शुरू होगी और पैसा आता रहता है, एक बार आपने कर दी और उसके बाद पैसा आएगा उस वीडियो से जब तक वो वीडियो चलती रहेगी यूट्यूब पे। तो वैसी वाली इनकम जो होती है, बुक्स वगैरह जो लोग लिखते हैं उसके ऊपर पब्लिश करते हैं तो उसके ऊपर भी पैसा आता रहता है। तो इस तरह की इनकम आपका करने का है यहाँ पे चांस। और ऐसे जो लोग, मैं नहीं कह रही हूँ कि आप यूट्यूब चैनल खोलोगे या आप बुक लिखोगे, लेकिन मैं ऐसे बता रही हूँ आपको एग्जाम्पल के तौर पर कि आप ऐसी वाली इनकम हो सकती है, वो किसी भी तरह की हो सकती है। तो ऐसे जो लोग होते हैं जिनका ऐसे करके सनलाइन मार्स में जाती तो इस ऐसे लोगों को जहाँ पे भी उनका ऑफिस रहता है वहाँ पे उनको अपने कुछ आ, मतलब ऐसे घर जैसा माहौल थोड़ा सा बनाने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे अगर आप जॉब करते हो तो आप वहाँ शायद ना कर पाओ, लेकिन आप जैसे वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें रख लो, जैसे आप अपना वहाँ पे एक, जैसे आपका अपना पर्सनल वॉशरूम हो, वो तो रहेगा ही ज़रूर जहाँ पे भी आपका ऑफिस होगा, लेकिन जैसे आप थोड़े बहुत कपड़े अगर अपने रख सकते हो, जैसे घर का हल्का सा वैसे माहौल, तो वो बहुत फ़ायदेमंद रहता है ऐसे लोगों को। तो आप अगर कर सकते हैं तो आप करिएगा ज़रूर, तो आपको फ़ायदा देगा। तो सन लाइन आपकी बहुत लंबी है, यहाँ से शुरू हो रही है, फोर्टी ईयर आपकी एज है तो ऑलमोस्ट अब ये शुरू हो ही जाएगी, आ, इस साल नहीं तो नेक्स्ट ईयर से शुरू हो जाएगी। तो आपको जो मतलब जैसे रहता है फेम वगैरह का, तो आपको मिलना शुरू हो जाएगा और साथ में रिकॉग्निशन अपने काम की, तो ये अच्छा हो जाएगा और ज़्यादा अच्छा। तो सन लाइन जो होती है यही देती है, जब वो स्टार्ट हो जाती है तो वो ये चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं और पैसे में भी बहुत डबल मतलब आपको फ़ायदा होना शुरू हो जाता है जब सन लाइन स्टार्ट होती है। तो ये चीज़ है। और सन लाइन जो है यहाँ पे एक हल्का क्रॉस भी बन रहा है। ऐसे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम रहती है कि ऐसे लोगों के पापा जो होते हैं उनके साथ उनकी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत रहती है, उनके थॉट्स नहीं मिलते। अगर पापा के साथ ठीक है, अगर मिल गए थॉट्स, तो आपका जो बॉस है जो आपसे थोड़ा मतलब पापा की एज का है, तो उसके साथ थोड़ा सा हो सकता है कि रिलेशन अच्छा ना हो, मतलब उसके साथ आपकी थोड़ी बहुत ऐसे थोड़ा you know झगड़ा टाइप या फिर उस तरह से जैसे आपके थॉट उससे नहीं मिल रहे, उसके आपसे नहीं मिल रहे, तो इस तरह की प्रॉब्लम रह सकती है। तो यहाँ पे जहाँ पे आप काम करते हो वहाँ पे थोड़ा बहुत आपका किसी के साथ झगड़ा वगड़ा हो सकता है, तो उस तरह का भी ये चीज़ दे सकता है ये क्रॉस साइन। तो ये चीज़ है। और उसके बाद सन पे मैं देख रही हूँ कि स्क्वायर साइन भी है, जैसे ये काइट साइन था तो इसको स्क्वायर साइन भी हम मान के चल सकते हैं। स्क्वायर होना बहुत अच्छा रहता है। अब्रॉड में आपने सेटलमेंट का पूछा तो इसके लिए स्क्वायर अच्छा साइन है, क्योंकि ये दिखाता है कि आप बाहर जाके अगर काम करना चाहते हो तो आपका होगा ज़रूर, मतलब काम फैलता है ऐसे लोगों का, जिनका स्क्वायर साइन भी आपका बड़ा है, छोटा नहीं है। तो ये मल्टी कंट्री का ही दिखा रहा है कि हाँ आपका आउट ऑफ कंट्री, जैसे इंडिया से बाहर अगर आप जाके काम करना चाहते हो तो वो भी ये चीज़ दे सकता है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा साइज़ में बड़ा स्क्वायर साइन है। तो ये चीज़ है। बाकी और सन पे, सन माउंट पे मुझे कुछ खास नहीं नज़र आ रहा, मैं दूसरी इमेज में भी चेक कर लेती हूँ। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि एक लाइन ऐसे करके आ रही है, मर्करी से सन की तरफ आ रही है। तो ऐसे लोगों को अपने काम की वजह से ही फेम मिलता है, ये इस चीज़ की इंडिकेशन रहती है। आ, तो ये आपका सन माउंट जो था वो मैंने देख लिया, इसके ऊपर और कोई भी साइन मुझे नहीं नज़र आ रहा है। तो हम चलते हैं आप आपके सैटर्न के माउंट पे। तो सैटर्न का माउंट जो आपका है वो ठीक है, और उसके ऊपर साइंस जो बन रहे हैं यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि एक सैटर्न के माउंट पे यहाँ पे हल्का सा एक छोटा सा ट्रायंगल साइन बन रहा है और खड़ी लाइन जो चाहिए होती है सैटर्न के ऊपर वो है और साथ में ये शुक्र वलय बन रहा है। तो ये जो होता है ये हल्का फुल्का ये शुक्र वलय है। ये उन लोगों के हाथ में होता है जिनको थोड़ा बहुत आर्ट में इंटरेस्ट रहता है। कोई भी आर्ट की कोई चीज़ है उसमें उनको इंटरेस्ट रहता है और थोड़ा बहुत ये पैसे के मामले में भी हेल्प करता है, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा बहुत हेल्प करता है। अच्छा साइन माना जाता है ये, तो जो आपके हाथ पे है। तो सैटर्न पे आपका यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि एक बड़ा सा स्क्वायर साइन है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अगर सैटर्न पे बड़ा सा स्क्वायर साइन आ गया तो क्या होता है कि सैटर्न जो है वो मनी को देखता है और हेल्थ को देखता है, तो ये दोनों चीज़ें प्रोटेक्ट हो जाती हैं। जब स्क्वायर साइन आ गया मतलब आपको प्रोटेक्शन मिल गई अपने हेल्थ के लिए भी और पैसे के लिए भी। जैसे आपका, आपके हाथ पे था कि आपकी सन जो थी वो लंबी फिंगर थी, तो आप रिस्की इन्वेस्टमेंट वगैरह करना मैंने आपको बताया कि आप करते हो, आपका इंटरेस्ट रहता है, तो वो उस चीज़ से भी ये साइन आपको प्रोटेक्ट करेगा ज़रूर। तो ये चीज़ अच्छी है आपके सैटर्न पे, ये बहुत ही अच्छा साइन है जो कि होना ज़रूरी होता है। ट्रायंगल साइन जो होता है वो जो होता है वो भी बहुत अच्छा पैसे वैसे के मामले में ये बढ़ोतरी करता है, मतलब आपका पैसा सिक्योर्ड रहता है, ये भी अच्छा माना जाता है। और सैटर्न पे खड़ी लाइन जो होती है इसका ये मतलब होता है, वैसे ये खड़ी लाइन दो हैं आपके सैटर्न पे, तो जो अच्छी है ये फेट लाइन है और ये खड़ी लाइन मान लेते हैं, या इसको फेट लाइन मान लेते हैं, इसको खड़ी लाइन मान लेते हैं, तो होना ज़रूरी होती है ये भी, क्योंकि जो इस तरह के लोग होते हैं वो हमेशा देने के लिए ही हाथ आगे बढ़ाते हैं, लेने के लिए नहीं। मतलब इनके पास हमेशा इतने पैसे ज़रूर होते हैं कि ये किसी को दे सकें, अगर दे, देना है तो, लेकिन ये मांगेंगे नहीं, कभी भी हाथ आगे नहीं करेंगे कि हमें पैसे दे दो, उधार मांगना, मतलब वैसी वाली सिचुएशन इनके लाइफ में कम ही रहती है। तो ये चीज़ रहती है। और सैटर्न पे आपका ठीक है, अच्छा है सब, कोई वैसी प्रॉब्लम नहीं है, बस एक प्रॉब्लम छोटी सी ही है, वो है क्रॉस साइन। वैसे मतलब ये जो क्रॉस साइन होता है ये अच्छा नहीं माना जाता, सैटर्न पे आ जाए तो ये थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, जैसे कि आपकी थोड़ी बहुत हेल्थ में और साथ में पैसे को लेके, मतलब कि दोनों चीज़ें साथ साथ चलेंगी जैसे आप, लेकिन आपका बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करवाएगा ये क्रॉस साइन, क्योंकि आपके सैटर्न पे जैसे मैंने बताया स्क्वायर साइन है, तो इस वजह से ज़्यादा ये क्रॉस साइन जो है आपके, आपका नुकसान नहीं करेगा, ना ही हेल्थ में और ना ही पैसे के मामले में। तो लेकिन देखा जाए तो ये बहुत ज़्यादा वो प्रोमिनेंट टाइप नहीं दिख रहा है, दूर से जब हम देख रहे हैं तो मतलब जब पास में ला रही हूँ तभी दिख रहा है, तो आप टेंशन मत कीजिएगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपकी, बहुत ज़्यादा नुकसान कर देना वैसा कुछ नहीं होगा। तो ये चीज़ है। और बाकी ये अगर हम देखें हार्ट लाइन पे भी एक ट्रायंगल जैसा बन रहा है जो सैटर्न के नीचे ही है, तो ये भी बहुत अच्छा रहता है। जैसे मैंने बताया आपको एक छोटा ट्रायंगल भी है और एक बड़ा ट्रायंगल भी है, तो ये दोनों भी आपको हेल्प करेंगे पैसे के मामले में। तो ये चीज़ आ गई आपके सैटर्न के ऊपर। और हम अब देखेंगे आपका जुपिटर माउंट। तो जुपिटर माउंट जो है आपका मैंने बताया कि ठीक ठीक है, बहुत अच्छा नहीं है। जो जुपिटर माउंट थोड़ा नॉर्मल जिनका रहता है, उनको सेटिस्फेक्शन जो होती है वो थोड़ी कम मिलती है अपने करियर में। मतलब वो सेटिस्फाइड फील नहीं करते हैं। जो भी वो करते हैं अपनी लाइफ में, उनको लगता है नहीं, ये नहीं, मैं और मतलब ऐसे नहीं चाहता, मैं दूसरे मतलब उनको ये लगता रहता है कि नहीं, मैंने ये नहीं करना था, मैंने कुछ और करना था। तो ये प्रॉब्लम आपके साथ भी रहेगी। तो जुपिटर माउंट पे आपकी एम्बिशन लाइन भी उठ रही हैं, जो कि माइंड लाइन से उठ रही हैं। तो माइंड लाइन से उठती हुई जब एम्बिशन लाइंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि ऐसे लोगों को अच्छे से पता होता है कि उन्होंने अपना जो एम्बिशन जो सेट किया है, अपना गोल सेट किए हैं, उनको कैसे अचीव करना है, वो सारी प्लानिंग उनके दिमाग में रहती है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। एम्बिशन लाइंस होना ज़रूरी होती हैं जुपिटर पे, क्योंकि वही लोग कुछ ना कुछ कर पाते हैं अपनी लाइफ में, जो कि आपके हाथ पे है। बहुत सारी हैं छोटी छोटी तो काफ़ी सारे एम्बिशंस हैं आपके। तो ये चीज़ है, ऊपर से स्क्वायर साइन है। स्क्वायर साइन जो होता है वो क्या करता है, एक तो जैसे मैंने बताया कि आपको डाइजेशन में जैसे आप बाहर का खाना खाओगे तो डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा, और मैंने तब बताया था स्क्वायर साइन है। तो स्क्वायर साइन से क्या होगा कि वो चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा नहीं हो पाएगी, मतलब कभी कभार जैसे हो गया होगी, क्योंकि स्क्वायर साइन प्रोटेक्ट करता है आपका स्टमक ज़्यादा ख़राब नहीं होने देता है, ये भी हेल्थ में आ, मतलब आपको प्रोटेक्ट करता है, तो जो अच्छी चीज़ है। और साथ में ऐसे लोग जो होते हैं अपने आप को एक्सप्रेस बहुत अच्छा कर पाते हैं दूसरों के सामने, वो अच्छे टीचर भी बन पाते हैं। अगर आ, जैसे कुछ लोग होते हैं वो मतलब उनको पता नहीं होता कि क्या हम कौन सी वर्ड्स यूज़ करें, क्या चीज़ बोलें कि जिससे दूसरा बंदा जल्दी समझ जाए, लेकिन ऐसे लोगों का क्या रहता है कि उनको अच्छे से पता होता है कि दूसरे को कैसे समझाना है, वो जो कि क्वालिटी आप में भी है। और ट्रायंगल साइन भी है आपके जुपिटर के ऊपर, जो कि अच्छे होते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं वो हाईली एजुकेटेड होते हैं और वो नॉलेज गेन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होते हैं, ये चीज़ है। और साथ में रिंग ऑफ सोलोमन है, जो दिखाती हैं कि आपको पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी वगैरह वगैरह में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, ऐसी जो साइंस होती है उसमें बहुत इंटरेस्ट रहता है ऐसे लोगों को। और वो अपने मतलब काम को लेके बहुत ज़्यादा सिंसियर रहते हैं, वो अपने धर्म को लेके भी बहुत ही ज़्यादा सिंसियर होते हैं। तो ये सब चीज़ें आप में हैं। तो जुपिटर आपका ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं आपके इनर मार्स में, जो कि ये है। इनर मार्स आपका अच्छा है, ठीक ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, उभरा हुआ इन द सेंस की जगह नहीं ज़्यादा लिए हुए है, आउटर ने आपकी ज़्यादा जगह ले ली है। तो आउटर मार्स जिनका ज़्यादा अच्छा हो और ये वाला भी ठीक है, तो आप कोई भी काम शुरू करना है तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, मतलब जैसे सुबह उठना, कई कईयों को सुबह उठना नहीं उठ पाते हैं, लेकिन एक बार जब उठ जाएँ तो वो अच्छे से सारा काम कर लेते। तो वही आपका आपके साथ भी हो सकता है, कोई भी काम स्टार्ट करना है उसमें थोड़ी सी आपको एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है, और फिर जब आप एक बार शुरू कर देते हो तो आप उसको ख़त्म करके ही पूरा दम लेते हो, क्योंकि अगर आपका ये वाला जो था ये कम छोटा पड़ जाता या कमज़ोर पड़ जाता, तो आप अगर ये अच्छा हो जाता तो आपने क्या करना था, काम तो बड़े जोश से करना था, लेकिन उसको ख़त्म आपने शायद बीच में ही छोड़ देना था, अधूरा छोड़ देना था, ख़त्म पूरा नहीं करना था। लेकिन आपके साथ उल्टा है, जो कि अच्छा है, आपको थोड़ा सा पुश करना पड़ता है अपने आप को, लेकिन जब एक बार आप उठ जाओ तो सब कर लेते हो।
तो डिफेंड भी आप अपने आप को अच्छे से कर सक, कर पाते हो। जैसे कहीं पे भी प्रॉब्लम हो जाए तो आपको अच्छे से पता होता है कि डिफेंड कैसे करना। तो ये अगर आपका उभरा हुआ है तो आपकी सन फिंगर लंबी थी तो ये चीज़ भी उसको बैलेंस कर देगी, क्योंकि ऐसे लोग जो होता है वो डिफेंसिव नेचर के हो जाते हैं कि वो जब भी कोई काम करने लगते हैं वो थोड़ा सोचते हैं। ऐसा नहीं है कि एकदम से छलांग मार देते हैं हर चीज़ में, नहीं, वो आप थोड़ा सोचोगे। आपकी फिंगर शॉर्ट होने की वजह से वैसे आपको जल्दबाजी मची रहेगी कि मैं फटाफट से कर लूँ, लेकिन फिर भी जब आप कोई ऐसा काम करने लगोगे जहाँ आपको पता होगा कि यहाँ बहुत ज़्यादा रिस्क है, तो वहाँ आप थोड़ा सा सोचोगे, जो कि ये मार्स आपको वो चीज़ देगा। तो ये अच्छी चीज़ है। बाकी आपका जो यहाँ पे इनर मार्स है, वहाँ पे मैं देख रही हूँ कि स्क्वायर साइन है छोटे छोटे, जो कि आपको ज़मीन से जुड़े हो अगर आप काम करते हो तो उसमें भी फ़ायदा दिला सकते हैं। तो आ, बाकी आपका इनर मार्स ठीक है, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रही, कोई बैड साइन नहीं नज़र आ रहा है। अब हम वीनस देख लेते हैं। वीनस आपका बहुत ही ज़्यादा उभरा हुआ है, अच्छा है, और इस पर काफ़ी सारी लग्जरी लाइंस हैं, तो लग्जरी वगैरह आपको बहुत अट्रैक्ट करती है। आप लग्जरियस चीज़ें खरीदना बहुत पसंद करते हो, आप अट्रैक्ट होते हो उनसे, कपड़े वगैरह ये वो मोबाइल फ़ोन्स अच्छे अच्छे, तो ये सब आपको बहुत अट्रैक्ट करते हैं। तो ये चीज़ है। और वीनस आपका अच्छा है, तो आप कोई भी ऐसा काम अगर करना चाहते हो कि जो लग लग्जरियस आइटम से जुड़ा हुआ हो आने वाले टाइम पे कोई उस तरह से, तो आप वो कर सकते हो, तो उसमें आपको फ़ायदा हो सकता है। तो बाकी आपका वीनस अच्छा है। खड़ी लाइंस हमको नहीं दिख रही है यहाँ पे, जो कि दिखना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। तो ये दूसरी पिक है जिसमें कि थोड़ी थोड़ी मुझे खड़ी लाइंस दिख रही हैं, थोड़ी थोड़ी काफ़ी बारीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब इतनी ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है। तो इसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद हो सकता है इस टाइम पे आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि जितना मैं भाग दौड़ कर रहा हूँ, जितने भी मेहनत कर रहा हूँ, उसका मुझे फल नहीं मिल रहा है। तो मे भी ये चीज़ हो सकती है, इस वजह से ये खड़ी लाइंस जो हैं इतनी ज़्यादा नहीं प्रोमिनेंट, या फिर आपकी फेट लाइन मुझे देखनी पड़ेगी इस टाइम कैसी जा रही है, तो उस वजह से भी हो जाता है कि जब आपकी फेट लाइन थोड़ी डाउन चल रही हो, अच्छी नहीं जा रही हो, तो उस टाइम पे भी ये लाइंस जो होती है वो गायब हो जाती हैं। तो इस वक्त आपकी एज फोर्टी है, लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है। तो मे भी हो सकता है ये आपकी अपनी सोच पे डिपेंड करता है कि आप क्या सोचते हो, आप क्या फील कर रहे हैं। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया जुपिटर भी आपका इतना वैसा वाला नहीं है कि आपको सेटिस्फैक्शन दे अपने काम को लेके, तो हो सकता है कि आप में भी इस वक्त सेटिस्फाइड फील नहीं कर रहे हो अपने काम को लेके, इस वजह से भी ये खड़ी लाइंस यहाँ पे थोड़ी बहुत हमें विजिबल कम नज़र आ रही हैं। तो ये आपका है। और एक और बात जो आपके वीनस में है वो ये है, ये है एक एडिक्शन लाइन। तो कहीं ना कहीं कोई एडिक्शन है आपको जिसकी वजह से शायद आप थोड़े बहुत परेशान भी हों, या फिर आपको नहीं पता चल रहा है इस टाइम पे कि ये एडिक्शन है। जैसे एडिक्शन किसी भी तरह की हो सकती है, किसी किसी को मोबाइल फ़ोन में गेम्स खेलने की एडिक्शन हो सकती है, कईयों को मूवीज़ देखने की एडिक्शन, जिससे कि उनका टाइम वेस्ट होता है। और अगर ये एडिक्शन लाइन जैसे आपकी लाइफ लाइन को काट के जा रही है तो हेल्थ को ख़राब करेगी और आपकी फेट लाइन को टच कर रही है तो ये आपको पैसों की, पैसों में भी नुकसान करेगी। तो आप देख लीजिएगा कि क्या चीज़ है। आ, वैसे ये इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन हो रही है ये आहिस्ता आहिस्ता प्रोमिनेंट। तो आप जो भी एडिक्शन है वो आप जल्दी से जल्दी उसको छोड़ने का सोचिए, क्योंकि अगर ये ज़्यादा प्रोमिनेंट होगी तो फिर ये लाइन हावी हो जाती है हाथ के ऊपर। तो ये चीज़ मैंने देखी आपके हाथ पे। अब हम देखते हैं आपका मून माउंट। मून आपका अच्छा है, अच्छी जगह लिए हुआ है, तो आपकी जो सोच है वो काफ़ी अच्छी है, डीप है, आप अच्छे से सोच पाते हैं क्लियरली। मून पे कोई भी साइन मुझे यहाँ पे नहीं नज़र आ रहा है। हाँ, एक साइन तो है क्रॉस साइन, फिर से यहाँ पे क्रॉस साइन एक मरकरी पे था। हम दूसरी पिक्चर में भी देख लेते कहीं पे ये क्या पता ये सिर्फ इम्प्रेशन ही हो। तो ये इमेज एक मैंने निकाली, यहाँ पे तो मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन एक दो इमेज में मुझे ऐसा लग रहा था कि क्रॉस साइन है। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है जो वो स्क्वायर साइन बनता हुआ, यहाँ से मुझे नहीं दिख रही है लाइन, लेकिन यहाँ से दिख रही है। अगर यहाँ पे भी लाइन है, स्क्वायर साइन है, तो बहुत ही अच्छा है। स्क्वायर साइन जो होता है वो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देता है। जैसे आपने कहीं ट्रैवल करना है, बाहर जाना है, तो उस चीज़ में ये आपको प्रोटेक्शन देगा। अगर आपने बाहर प्रॉपर्टी वगैरह ख़रीदनी है तो वो ये करने में, उसको ख़रीदने में ये हेल्प करता है। और अगर स्क्वायर साइन आ जाता है मून पे अच्छा सा, तो ये ये दिखाता है कि आपकी प्रॉपर्टी रहेगी बाहर फॉरेन में। तो यहाँ से मुझे लाइन एक मिसिंग दिख रही है, अगर तो वो है तो ये जितनी भी बातें मैंने बोली तो वो होंगी आपके साथ। अगर नहीं है, ये नहीं कंप्लीट हो रहा है तो ऐसा कुछ नहीं होगा, मे बी आने वाले टाइम पे हो जाए। यहाँ पे भी मुझे एक दिख रहा है स्क्वायर साइन, जो ऐसे मतलब फ़ोटो में क्लियर नहीं आया, तो आप देख लेना, चेक कर लेना इस एरिया में है या नहीं है। तो ये चीज़ है। बाकी आपके मून पे लाइंस हैं, जो खड़ी लाइंस हैं ऐसे ऐसे करके जा रही हैं। तो ये सारी जो लाइंस हैं ये दिखाती हैं कि ट्रैवल वगैरह आप कर सकते हो, लॉन्ग आपका हो सकता है, आप बाहर भी जा सकते हो घूमने के लिए। तो सेटलमेंट का भी हम देखेंगे अभी। वैसे ये लाइंस जो होती हैं वो हेल्प करती हैं सेटलमेंट के लिए, तो बाकी और भी साइंस चाहिए होते हैं वो भी हम देख लेंगे। मून आपका अच्छा है। बाकी ये चीज़ एक ये लाइन आके ऐसे करके, ये भी ट्रैवल लाइन ही मानी जाती है और इसको थोड़ा बहुत एंजाइटी लाइन भी बोलते हैं। ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं, जैसे ही उनकी लाइफ लाइन में जैसे प्रॉब्लम आएगी या फिर माइंड लाइन में प्रॉब्लम आएगी तो उस एज पीरियड में उनको वो बहुत डीप सोच हो जाती है उनकी, तो वो एंजाइटी वगैरह मतलब हो जाती है उनको। तो ये चीज़ वो देती है। तो बाकी ये ट्रैवल भी करवाती है। और अगर ये टच कर जाए जैसे लाइफ लाइन को या फिर ये फेट लाइन को, तो वहाँ जाके ऐसे लोग काम भी करते हैं, नौकरी करते हैं, और अगर लाइफ लाइन को टच कर जाए तो वहाँ सेटल भी हो जाते हैं। तो आपकी ये जो लाइन है ये मुझे यहाँ तक तो नज़र आ रही है कि आपकी फेट लाइन को टच कर रही है, तो हो सकता है आप आने वाले टाइम पे वहाँ पे नौकरी करो। और यहाँ पे भी एक स्क्वायर साइन है जो मून के बीच में ही मैं लेके चलूँगी कि हाँ मून में ही है, ये क्लियर है एकदम। तो हाँ डेफिनेटली आप वहाँ जाके काम कर सकते हो, वहाँ पे प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हो आने वाले टाइम पे। तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है आपके हाथ पे।
तो उसके बाद आपका आ गया, अब हार्ट लाइन आ गई आपकी। तो हार्ट लाइन देखेंगे, हार्ट लाइन मैंने आपके लेफ़्ट हैंड पे भी देखी है, डिस्टर्ब्ड है काफ़ी ज़्यादा। तो ऐसे लोगों को क्या रहता है कि जो उनके पेरेंट्स को बीमारियाँ रहती हैं वो उनमें भी आ जाती हैं, उनमें आने के चांसेस होते हैं। तो ये चीज़ आप देखिएगा, नोटिस कीजिएगा। हार्ट लाइन पे अगर आइलैंड हो या ऐसी फॉर्मेशन हो तो क्या होता है कि ऐसे लोगों को ब्लड के रिलेटेड बीमारी होने का खतरा रहता है, शुगर वगैरह, बीपी वगैरह की, तो हार्ट प्रॉब्लम भी रह सकती है। तो ये चीज़ आपने देखनी है, अगर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा। और आपकी हार्ट लाइन जो है वो पूरी की पूरी आपके जुपिटर में चलेगी। ऐसे लोग जो होते हैं वो वेस्टेज करते हैं पैसे की। जैसे आपकी सन फिंगर भी लंबी थी तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने की है वेस्टेज, किसी को जैसे पैसा दे दिया उधार पे तो उसने वापस नहीं किया, या फिर कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया, गलत इन्वेस्टमेंट कर दी तो वहाँ पे नुकसान हो गया। तो इस तरह की आपकी वेस्टेज हो सकती है पैसे की। और ऐसे लोग जो होते हैं जिनकी जुपिटर में जाती है पूरी तरह से हार्ट लाइन, ऐसे लोग जो होते हैं वो दान पुण्य बड़ा ज़्यादा करते हैं। तो आपकी ऐसा नेचर है कि आप बड़ा जल्दी पिघल जाते हो, मतलब दूसरा आपको कुछ एक दो बातें सुनाएगा अपने बारे में, अपने दुखड़े सुनाएगा तो आप उसी टाइम पिघल जाओगे और उसको आप पैसे दे दोगे। लेकिन आपने ऐसा नहीं करना है, आपने इस चीज़ से बचना है, आपको पैसे नहीं देने। अगर आप देते हो तो उस चीज़ को फिर आप भूल जाओ, फिर आप ये सोचो कि आपने दान कर दिया, अब मुझे इसे वापस नहीं लेने हैं। फिर अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो मत दो, अगर आपको सच्ची में हेल्प करनी है तो फिर आप उस पैसे को भूल जाओ, क्योंकि वो कभी भी वापस नहीं आएंगे। तो ये चीज़ है आपके हार्ट लाइन पे। तो अपर माउंट को अच्छी जगह मिल रही है, जैसे आपने फाइनेंस के बारे में पूछा था तो अपर माउंट को आपको आप अच्छी जगह मिल रही है। हाँ, आप अच्छे खासे पैसे कमा पाओगे। थंब पे भी आपका अच्छा साइन था तो उस वजह से भी आपके बैंक बैलेंस आपका अच्छा रहेगा। आपकी हार्ट लाइन से हम देखते हैं, जैसे आपने सेपरेशन के बारे में पूछा वो तभी हो पाएगी। एक तो मैंने आपकी दोनों की दोनों लाइंस देखी हैं, मैरिज लाइंस जो दो हैं आपकी, जो मेन लाइंस हैं वो दोनों ख़राब हैं। तो ऐसी जो लाइंस अगर ख़राब हैं तो आप ऑब्वियसली वो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी ही मैरिड लाइफ में। तो वहाँ से तो मुझे एक पॉइंट मिल गया कि हाँ हो सकती है आपकी सेपरेशन, लेकिन मुझे यहाँ से भी एक पॉइंट चाहिए, जैसे आपकी कोई एक हार्ट लाइन से एक लाइन फॉल करके आपके माइंड लाइन और लाइफ लाइन को काटेगी तो डेफिनेटली सेपरेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे कोई भी ऐसी लाइन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे से जैसे जो काट जाए ऐसे करके वो नहीं नज़र आ रही है, है बहुत छोटी छोटी है। तो यहाँ से कोई भी ऐसी लाइन नहीं है। और एक और लाइन होती है जो इस तरह से आती है वीनस से, तो वो भी कोई लाइन नहीं है जो सेपरेशन करा दे या डाइवोर्स करवा दे। हाँ, हाँ जो ये दोनों लाइन्स है ये ठीक नहीं है। हाँ, जुपिटर भी इधर से उभरा हुआ है तो ये भी एक पॉइंट है। तो पूरी तरह से मैं सेवेंटी परसेंट श्योर हूँ कि आपका डाइवोर्स हो जाएगा, थर्टी परसेंट में नहीं हूँ क्योंकि दो ही पॉइंट मिले मुझे। तो उस तरह से मैं नहीं कह सकती है कहूँ कि आपका पक्का डाइवोर्स हो सकता है, आप सेपरेट रहो अपनी वाइफ से, ये भी हो सकता है, आप दूर दूर रहो तो। लेकिन हाँ, अगर आप कोशिश करते हो तो मे भी हो जाए। तो अभी हम जब मैरिज आपकी लाइंस को देखेंगे तब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये हो गई आपकी हार्ट लाइन और उसके बाद मैं आपका देखूंगी यहाँ पे माइंड लाइन। माइंड लाइन आपकी है जो यहाँ से शुरू होके ऐसे जा रही है और एक ब्रांच ऐसे और एक ब्रांच ऐसे छोड़ रही है। तो आपकी माइंड लाइन जो है वो ब्रांचेस छोड़ रही है जो कि आपकी जा रही हैं आपकी माइंड लाइन ख़त्म भी हो रही है आउटर मार्स में। ऐसे लोग मेंटली बड़े स्ट्रांग होते हैं और ये दोनों भी लाइंस जो हैं ये भी इसी माउंट को देख रही हैं। तो ऐसे लोग मेंटली बहुत स्ट्रांग होते हैं, बहुत बड़ी भी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वो उसको फेस कर सकते हैं। लेकिन आपकी हार्ड लाइन जो है वो दिखा रही है, ये भी दिखा रही है कि आप सेंसिटिव भी हो। जैसे आपको हर्ट बड़ी जल्दी हो जाते हो, मतलब जैसे आपको कोई कुछ कह देता है तो आप बहुत जल्दी पिंच हो जाते हो, ऐसे मुझे क्यों कह दिया, तो ये भी आपका नेचर रहेगा। लेकिन आप संभाल लेते हो अपने आप को, ये क्वालिटी आपके अंदर है कि आप अपने आप को संभाल लेते हो। तो ये चीज़ है आपकी हार्ट लाइन, आपकी माइंड लाइन ये बता रही है। ऊपर से ये काफ़ी ज़्यादा लंबी है, तो लंबी माइंड लाइन जो होती है उस उनको, वो जो लोग होते हैं उनको मैं यही सजेस्ट करती हूँ कि आपको हमेशा नौकरी ही करनी है, आपको बिज़नेस में नहीं जाना। अगर बिज़नेस में जाना है तो आप ऐसे बिज़नेस को चूज़ कीजिए जिसमें आपको, जिस भी प्रोडक्ट में आपको पहले से ही एक्सपीरियंस है। जैसे जिसकी भी आप नौकरी कर रहे हो उस, उसी चीज़ को लेके आप अपना बिज़नेस स्टार्ट कीजिए तो चलेगा। लेकिन अगर आपने कोई ऐसा एकदम नया, कोई बहुत ही ज़्यादा नया जिसके बारे में आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, वो वाली चीज़ को लेके अगर आपने बिज़नेस स्टार्ट किया तो वो दस साल कम से कम लेगा आपके, उसके बाद ही आपको फ़ायदा देगा। और दस साल तक तो टिकना मुश्किल है ऐसे मतलब बिज़नेस में कि आप सिर्फ उसमें इन्वेस्ट ही करे जा रहे हो, प्रॉफिट वो कोई भी नहीं दे रहा है, उल्टा और नुकसान हुए जा रहा है। तो ऐसे में क्या होगा कि वो चीज़ आपको मैं बोलूँगी कि आप मत कीजिएगा, बिज़नेस में आप मत जाइएगा, आप जॉब ही कीजिएगा तो ठीक रहेगा। जॉब में आपको तरक्की मिलेगी। और नौकरी भी आप जहाँ पे भी कर रहे हैं आठ साल कम से कम, सात आठ साल का टाइम आप वहाँ दीजिएगा तो फिर आपको वहाँ पे प्रोग्रेस मतलब कि मिलती रहेगी। जिनकी माइंड लाइन लंबी होती है, कई कई लोग ऐसे होते हैं कि वो पूरी पूरी उम्र ही एक ही मतलब नौकरी में ही दे देते हैं अपनी, तो उनको वहीं पे ही प्रोग्रेस मिलती जाती है। तो आपको भी मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप एक ही जॉब में कम से कम सात आठ साल ज़रूर अपने स्पेंड कीजिएगा, तो फिर आपको ग्रोथ मिलती रहेगी करियर में। तो करियर के बारे में मैंने आपको बता दिया और फीट लाइन से भी हम देखेंगे। और आपकी जो माइंड लाइन है वो काफ़ी शार्प है। तो ऐसी माइंड लाइन वाले लोग जो होते हैं वो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, वो आ, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा उनको चीज़ें वगैरह याद रहती हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है। और उसके बाद आ, हम देख लेते हैं आपके लाइफ लाइन को। तो लाइफ लाइन जो है आपकी वो यहाँ से शुरू होगी और यहाँ पे ख़त्म हुई, तो राउंड शेप में है। और आपकी लाइफ लाइन जो है उसके साथ से एक एंजल लाइन चल रही है, जो बहुत ही अच्छी बात होती है। एंजल लाइन वो भी यहाँ से शुरू हुई है ऊपर से ही, तो आपको प्रोटेक्शन आपको भगवान ने दी है शुरू से ही और आगे तक चलती रहेगी थ्रू आउट लाइफ। ये एक बहुत ही अच्छा, ये इसको भगवान का आशीर्वाद बोलते हैं जो कि आपका चल रहा है लगातार। तो ये चीज़ भी आपको प्रोटेक्ट करेगी हर हिसाब से, आपके पैसे के भी और साथ में हेल्थ के हिसाब से भी। यहाँ पे आपकी लाइफ लाइन जो है मुझे थोड़ी बहुत डिस्टर्ब लग रही है। ये जो दो दो लाइनें हैं वो भी इतनी पास पास जो चल रही हैं, ये अच्छी इंडिकेशन नहीं रहती है। तो ये आपकी जो लाइफ लाइन है ये इसका टाइम जो है, हाँ जैसे आपकी एज अभी फोर्टी है तो फोर्टी मुझे लगता है अभी मे बी वो प्रॉब्लम आपको चल रही हो सकती है, मे बी एडिक्शन की वजह से हो सकता है कुछ जो कि आपको प्रॉब्लम चल रही हो सकती है। ये ट्वेंटी की एज के बाद से ही आपका शुरू हो गया था और बीस साल का अठारह बीस साल का लंबा टाइम चला है जिसमें कि आपको प्रॉब्लम रही है कोई ना कोई, मेंटली या फिर फिज़िकली आप मतलब थोड़े डिस्टर्ब्ड रहे हो। और अब वो चीज़ मैं देख रही हूँ ख़त्म हो रही है। Forty two, forty one, forty two की एज के आते ही एक असेंडिंग लाइन भी जा रही है। तो ये चीज़ आपको एक विश आपकी पूरी करेगी। आपने पूछा सेपरेशन के लिए, तो अगर आपकी आप, आप ये देखो कि आपको क्या चीज़ चाहिए अपनी लाइफ में, कि मतलब आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए क्या है, वो आप जानते हो कि क्या हो सकती है जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा विश करते हो कि मेरी पूरी हो जाए। तो ये जो होती है, ये इस लाइन को इच्छा पूर्ति लाइन भी बोलते हैं। कोई भी किसी भी तरह की विश ये लाइन पूरी करती है। तो ये जो एज जब आपकी आएगी तो ये ज़रूर ये लाइन आपकी वो इच्छा पूरी करेगी। वो क्या इच्छा होगी वो आप ही जानते हैं, तो वो चीज़ पूरी हो जाएगी। तो ये चीज़ है। और आपकी लाइफ लाइन बिल्कुल ठीक है और एक ऐसे करके ब्रांच जा रही है मून में, तो हाँ ये भी फ़ॉरेन ले जाती है, वहाँ जाके सेटल भी करवा देती है। तो ये एक इंडिकेशन हमें और मिल गई। तो आप फ़ॉरेन के लिए पूछ रहे थे तो ये चीज़ हमें मिली कि हाँ आप जा सकते हैं। और आपने लॉन्जिविटी के लिए पूछा था तो वो भी आपकी पॉसिबल है, क्योंकि कोई भी बैड साइन मुझे नज़र नहीं आ रहा है। आपकी लाइफ लाइन यहाँ तक ख़राब है और उसके बाद फिर यहाँ ठीक लग रही है मुझे। ये जो पीरियड रहेगा ये थोड़ा बहुत इसमें हेल्थ की प्रॉब्लम आ सकती है आपको। आफ्टर फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से लेके आपकी सिक्सटी मतलब नौ, आठ नौ साल का पीरियड ऐसा रहेगा कि जब आपकी थोड़ी हेल्थ में प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ सकती है क्योंकि आपकी एंजल लाइन साथ साथ में चले जा रही है, तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम ही आ सकती है। और राहु लाइन ने इतना ज़्यादा काटा नहीं हुआ है ऐसे ऐसे करके, तो वो भी अच्छी बात है। तो सब ठीक रहेगा, हेल्थ वाइज सब कुछ ठीक रहेगा और काफ़ी लंबी उम्र भी आपकी हो सकती है। काफ़ी लंबी इन द सेंस कि एटीज़ में जैसे लोग होते हैं, मैं अब उम्र नहीं बताती हूँ क्योंकि उम्र कोई भी पामिस्ट है वो नहीं बोलेगा आपको कि आप सौ साल जियोगे, दो सौ साल जियोगे, ऐसा कुछ नहीं। हाँ आप हेल्दी रहोगे ये मैं बता सकती हूँ। और अब हम देख लेते हैं आपकी फेट लाइन को, जो कि यहाँ से शुरू हो रही है, ऐसे करके जा रही है, इस तरह से जा रही है। तो ये जो आपकी फेट लाइन है ये शुरू बहुत जल्दी हो रही है, मतलब कि जब आपकी एज काफ़ी छोटी थी, जैसे आप 21 से 25 साल की उम्र में ही आपने मुझे लगता है अर्न करना शुरू कर दिया था, और उसके बाद फिर आपका जो है मतलब फेट लाइन इतनी ज़्यादा बढ़िया कंडीशन में नहीं थी। तो अभी जो आपकी फेट लाइन 40 में आप पहुँचे हो तो वो यहाँ कहीं पे है, यहाँ पे पतली है और यहाँ पे मोटी है, और फिर बीच में कहीं टाइम अच्छा आया था जो ये एज है, ये स्टार साइन यहाँ बन रहा है और उसके बाद फिर मोटी हो गई और उसके बाद अब जाके आहिस्ता आहिस्ता ये फेट लाइन अच्छी होती जा रही है। तो ये चीज़ आपने ज़रूर फील की होगी। पहले भी जब आपने अर्न करना शुरू किया था तो आपने मतलब जैसे थर्टी ईयर्स की एज तक आपका मतलब ठीक ठीक चला, कोई इतना अच्छा नहीं चला। और उसके बाद आपका ये जो टाइम था थर्टी के बाद आ, वो भी मतलब इतना बढ़िया नहीं था। मतलब मुझे जहाँ तक लग रहा है इसको देख के, फेट लाइन को देख के आपकी, कि जैसे आपने जब आप ये वाली एज में पहुँचे हो, ये स्टार साइन है, तो ये वाली एज में या तो आपको अच्छी जॉब मिली है या फिर आपकी शादी हुई है। शादी में भी हो सकता है आपकी इस लाइन ने करवाई है, ये लाइन ने करवाई है। तो ये जो लाइन है, ये मैंने एज आपको यहाँ से जो स्टार्ट हुआ यहाँ तक, एक मिनट, यहाँ से यहाँ तक जो स्टार्ट हुआ, मे भी हो सकता है ये 28 की एज में आपकी शादी इसने करवाई होगी या 29, आगे पीछे भी हो सकता है एक दो साल। और यहाँ पे आपकी जो 32 की एज है, यहाँ आपकी नौकरी अच्छी वाली जॉब लगी है, या फिर ये जो एज है यहाँ पे आपकी शादी हुई है। ऐसे आप मुझे बता देना। ये थर्टी थर्टी वन की एज में यहाँ पे स्टार फॉर्मेशन है और उसके बाद फिर आपकी फेट लाइन चली और यहाँ पे आके आपकी पहुँची, जो कि फोर्टी ईयर्स आपकी एज है इस टाइम पे। तो एक बार एज कैलकुलेशन मैं कर लेती हूँ दूसरी फ़ोटो में जाके। तो ये मैंने की है एज कैलकुलेशन, तो ये यहाँ पे कटता है थर्टी फाइव की एज में और यहाँ पे आपकी फोर्टी की एज है। तो आपका थर्टी फाइव के बाद से ही आपका बहुत अच्छा टाइम शुरू हो गया था, आपकी जो फेट लाइन है वो अच्छी चलना शुरू हो गई थी और अब फोर्टी इयर्स एज है तो ये ऐसे करके जा रही है। तो ये जो जो घूम रही है, आई हल्का सा घूम रही है, दो तीन साल का टाइम पीरियड आपकी लाइफ में हो सकता है थोड़ा सा फाइनेंस के हिसाब से थोड़ा सा टफ आए, क्योंकि घूमती हुई फेट लाइन अच्छी नहीं मानी जाती है। फोर्टी थ्री की एज के बाद से ये हल्की सी घूमेगी, जो कि दो साल का फोर्टी टू फोर्टी थ्री की एज में मतलब कि ये थोड़ी सी प्रॉब्लम दे सकती है आपको, लेकिन फिर बाद में ये सीधी हो गई है ऐसे करके, ये देखिए ये सीधी है यहाँ से। तो ये आपकी जो फिर फेट लाइन है फोर्टी फोर की एज के बाद से बहुत ही अच्छी चल रही है। तो उसके बाद फिर यहाँ पे एक लाइन है और यहाँ पे एक लाइन है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे धुंधला दिखाई दे रहा है, हाँ यहाँ पे एकदम क्लियर है। ये हम देख रहे हैं कि यहाँ से एक लाइन और ऊपर जा रही है और फिर ये यहाँ से ऐसे इसको टच करिए, फिर दूसरी लाइन ऐसे करके। तो ये जो चीज़ है ये दिखा रही है कि आपकी जो फेट लाइन है वो यहाँ से दो हिस्सों में डिवाइड हो रही है। तो यहाँ से जो आपका रहेगा, मतलब जैसे ये जब टर्न ले लेगी तो टर्न लेने के बाद जब यहाँ से ये सीधी जाएगी, ये 45, 46 की एज के बाद से आपका बहुत ही अच्छा करियर चलेगा, क्योंकि ये दो दो हिस्सों में डिवाइड हो गई है। और उसके बाद फिर ये यहाँ पे आके ये दो लाइन है, फिर ये स्ट्रेट लाइन है और एक ऐसे करके भी जा रही है। तो आपकी 50 की एज के बाद से आपका करियर तब भी बहुत अच्छा चलेगा। तो एक जो ब्रांच है वो जा रही है सन की तरफ, तो ये दिखा रही है फॉरेन Settlement को। तो हाँ, आप फॉरेन में सेटल हो सकते हैं।
वो मतलब सेटलमेंट होने के चांसेस हैं आपके। तो उसके बाद भी फिफ्टी की एज के बाद भी आपका अच्छा करियर चलेगा, ग्रोथ अच्छी रहेगी आपके करियर की, कोई भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप पूछ रहे थे जैसे आपका कैसा रहेगा, तो आपका बढ़िया रहेगा। तो ये आपकी फेट लाइन जो है ये हमने देख ली। पहले आपने थोड़ा बहुत स्ट्रगल, आपका बचपन जो है वो तो इतना अच्छा नहीं किया, आपने स्ट्रगल आप काफ़ी ज़्यादा किया है आपने, और अपने स्ट्रगल से ही आपने आहिस्ता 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 से ग्रो किया है और आप करते ही जाओगे, क्योंकि आपने थंब पे जो साइन देखा था वो भी यही चीज़ दिखाता है कि ऐसे लोग अपने स्ट्रगल से ही आगे बढ़ते हैं, जो कि हमें फेट लाइन से भी पता चल रहा है। तो ये है फेट लाइन। और उसके बाद आ, आ, मैं देख रही थी कि ये जो लाइन है ऐसे करके जो जा रही है, एक ये है और एक छोटी सी एक ये लाइन है, तो ये अगर तो ये माइंड लाइन से नहीं निकली है ये लाइन, तो ये ऐसे करके अगर आपकी ये भी लाइन आपका आपको टच करने की कोशिश कर रही है आपके फेट लाइन को, तो ये शादी भी करवा सकती है। मतलब ऐसी जो लाइंस होती हैं वो शादी भी करवाती हैं। हो सकता है आपकी फोर्टी टू की एज में, फोर्टी वन, फोर्टी टू की एज में, में भी हो सकता है कि आपकी फिर से मैरिज हो जाए सेपरेशन होके। तो ये एक हल्की सी इंडिकेशन है, क्योंकि ये इसको टच नहीं कर रही है। टच कर रही होती जैसे इसने इसको टच किया था तो डेफिनेटली मैं हंड्रेड परसेंट श्योर थी कि शादी हो जाती, लेकिन अभी ये यहाँ तक ही है तो मैं अभी पूरी तरह से श्योर नहीं हूँ। लेकिन हो सकता है कि ऐसा टाइम, मतलब ये hundred percent I am not sure, लेकिन फिर भी हो सकता है कि इस एज में आके आपकी शादी हो जाए फिर से। तो ये आपकी आ गई फेट लाइन। और अब हमने देख ली थी सन लाइन आपकी देख ली थी, मकरी लाइन जो आपकी यहाँ से जा रही है, मकरी लाइन आपकी ये है। तो मकरी लाइन भी अच्छी है आपकी, जितनी भी है वो बढ़िया है, कोई भी ज़्यादा कट वगैरह नहीं है इसमें। तो आपके अंदर जो बिज़नेस को लेके जो सेंस है वो काफ़ी अच्छी है, analyse आप अच्छा कर लेते हो चीज़ों को, तो मरकरी यही चीज़ देती है। आप जॉब कर रहे हो और मैंने आपको यही सजेस्ट किया कि आप जॉब ही करते रहिए, तो ये चीज़ आपको उसमें भी हेल्प करेगी ज़रूर। और एक और बात जो मुझे ऐसा लग रहा है कि जब आप इस एज में पहुंचोगे, 45 46 की एज में हो सकता है तब आप फ़ॉरेन सेटल हो जाओ, क्योंकि यहाँ से मैं आपके करियर में चेंजेस देख रही हूँ। तो ये एक मैंने आपको एज बता दी कि जब आप सेटल हो सकते हो फ़ॉरेन में, चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे जब सेटलमेंट के। तो ये आपका था हाथ का पूरा लाइंस वगैरह का analysis. और अब आपकी मैरिज लाइन को देख लेते हैं। ये आपकी मैरिज लाइंस जो कि एक ये है एक ये है, तो ये दोनों की दोनों ही ख़राब हैं और बीच में ये छोटी छोटी दो तीन और मैरिज लाइन है। ऐसे लोगों का मल्टीपल रिलेशनशिप रहता है, जैसे ये नहीं मैं कह रही कि एक साथ दो दो तीन तीन, ऐसे नहीं मैं कह रही हूँ कि हाँ जैसे एक, जैसे आपका आप मैरिड हैं लेकिन हो सकता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चले साथ में, और या फिर शादी से पहले ऐसे लोगों का रहता है, मतलब कि शादी से पहले काफ़ी लोगों के साथ रिलेशंस होते हैं ऐसे लोगों के मतलब आते जाते रहते हैं ऐसे लोगों की लाइफ में पर्सनस तो ये आपके साथ भी हो सकती है ये चीज़, क्योंकि काफ़ी सारी मैरिज लाइंस हैं और दो जो हैं वो दोनों की दोनों ख़राब हैं, वो दोनों की दोनों अच्छी कंडीशन में नहीं हैं। तो आ, मैंने जैसे बताया आपको कि शादी होने के चांसेस आपके हैं बट बहुत ज़्यादा नहीं हैं। तो मैंने आपसे पूछा था कि आपकी फ़र्स्ट मैरिज है तो आपने कहा था हाँ ये फ़र्स्ट है, क्योंकि मुझे दो जो मैरिज लाइन दिखी वो दोनों की दोनों ख़राब दिखी। जो ये वाली मैरिज लाइन है आपकी, ये ऐसे करके जो झुक रही है नीचे, ये दिखाती है कि आपका जो पार्टनर है वो आपकी जो मतलब वाइफ मतलब होगी या फिर अब मुझे नहीं पता, मैंने डिटेल में नहीं पूछा, वो मतलब काफ़ी ज़्यादा बीमार, ऐसे लोगों के हाथ में हो जाता है कि उनका जो पार्टनर है वो बीमार रहते हैं और अगर ये काट जाए, नीचे चली जाए तो वो उनकी डेथ भी हो जाती है बीमारी की वजह से। तो ये एक चीज़ आपके हाथ पे बन रही है। अब मैंने पूछा नहीं आपसे डिटेल में कि क्या चीज़ थी, क्यों आप सेपरेट रहते हो, वो नहीं मैंने पूछा। तो ये चीज़ है। बाकी ये भी आपकी मैरिज लाइन अच्छी नहीं है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा थिक है। इतनी ज़्यादा थिक मैरिज लाइन अच्छी नहीं रहती है, ख़राब कर देती है रिलेशन को आ, अपने पार्टनर के साथ। तो ये जो, जो दो छोटी छोटी सी हैं ऐसे वाली, ये पॉसिबिलिटी है कि ये ये दोनों, ये वाली खासकर ये वाली ठीक है, तो ये हो सकता है कि ये आ, मतलब हो सकता है कि शादी करा दे, लेकिन यहाँ इस पे भी मुझे प्रॉब्लम नज़र आ रही है कि इसको ये एक बार लाइन स्टॉप कर रही है, तो ये ऐसा, ये भी एक ठीक इंडिकेशन नहीं है। तो ये रही आपकी हैंड की analysis. I hope ये आपको अच्छी लगी हो। तो मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye and take care.